मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ बागवट्टी जी ने ये जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है, मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एक अधसार बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं, जिनको डाइबिटीज है, और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए, घाओ, तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ 8-10 पेशेंट है जिनको ऐसी ही कंडिशन है डाइबिटीज होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई फोड़ा हो गया गाओ बढ़ गया वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बंद किया होमियोपेथी का फिर मैंने का बईया बागबटी जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो लार है ना उसको लगाओ तुमारे गाओ पे और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का पेशेंट है गैंगरीन हुआ डॉक्टर कहता तब पैर काटना ही पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने विचारे ने साल बर लार लगा-लगा कि अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया कि जानवर हमसे ज्यादा होशे आ रहे चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते हैं फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके माबाप बहु मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सवेरे सवेरे सोकर उठो और मूंका थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत भोले होते हैं सीधे होते कोई भी बात अगर समझ में आए तो कर उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाए आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बिमारी आती है जिसको हम कहते हैं कंजक्टिवाइटिस आँखों की बिमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतराया हो आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुरवेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बिमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अ अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है, जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है, आठ साल का है, उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, उसकी आँखें टेड़ी हैं, वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको, ऐसा है, अब उसके माता पिता हैं और वो ऑपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते, उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ, लगबग मुझे चार साड़े-चार महीना हो गया है, और उसका टेड़ापन, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, बहेंगापन, उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है, और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रहें, तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वेग्यानिक को पूछा, दिल्ली में, कि यह लार में क्या है, एक्च्छली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है, तो उन्ह यह लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है, बेश कीमती है, इसको कभी नश्ट नहीं करना, इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करतें, और दो चार बातें बता दू, क्या-क्या रोग और ठीक कर सकतें, आपके शरीर में कोई दाग हो गया, धबबा हो गया, जैसे जल गए, जले का दाग होता है न, उस पर नियमित रूप से सवेरे की लार की थोड़ी-थोड़ी मालिश करते रही है, छे-ाट महीने में धगा धबबा बिलकुल साफ हो जाए, जले हुए का धबबा, शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है, या काला न हो गया या धिमा का हो गया, एक्जीमा हो गया मालो, खराब बिमारी की बात करूँ, एक्जीमा हो गया, एक्जीमा पर रोज सुबह की लार लगाईए, मालिश करते रही है, छे-ाट महीने के बाद देखिएगा साफ, और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बिमारी है, सो फोकट के और मुफद के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपर पर लिए आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें